अब उस खबर से आपको खबरदार करते हैं जिसका संबंध सीधा सीधा आपसे भी है। आपने बचपन से सुना होगा, an apple a day keeps the doctor away, यानी कि अगर एक सेब आप रोज खाएं तो डॉक्टर से के पास जाने की जरूरत नहीं होती है, शरीर आपका स्वस्थ रहता है। लेकिन Himachal Pradesh में वही जो किसान हैं जो सेब उगाते हैं वो सब बहुत ज्यादा परेशान हैं, क्योंकि सही कीमत न मिल पाने के कारण वो अपने सेब को यूं ही फेंक रहे हैं।
नाले में सेब कौन बहा रहा है? कुछ लोग दिखते हैं नीले रंग की दूसरी क्रेट में सेब भरकर लाए और फेंक दिया। फिर तीसरी क्रेट सेब भरकर आई, ये भी नाले में गिरा दी गई।
ये देखो सेबों के हालात,
चौथी क्रेट के साथ भी यही किया गया।
ये देखो हालात,
इसके बाद वायरल वीडियो में नजर आता है कि नीचे तक पहाड़ी नाले में सेब ही सेब बहाए गए हैं।
रह रहे हैं, ये हालात है। ये देखो आप।
कैमरा फिर ऊपर आता है, पता चलता है कि सैकड़ों किलो सेब यहां फेंका जा चुका है। वो सेब जो आप अपने शहर में सौ रुपए से डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपए में खरीदते हैं, क्या वही सेब Himachal Pradesh में नाले में बहाने के लिए किसान लाचार है? कैमरा वापस ऊपर की तरफ पहुंचता है, ट्रक खड़ा दिखता है। ट्रक के पास कुछ लोग हैं, कई सारे नीले रंग की क्रेट में जिसमें सेब लाकर किसान मंडी में बेचते आए। अब वही सेब Himachal Pradesh में दावा हुआ किसान फेंक रहे। सेब खरीद कर खाना देश में जहां हर व्यक्ति के लिए संभव नहीं होता, जहां सेब की कीमत सुनकर आम गरीब आदमी दूसरे कम कीमत के फल खरीद लेता है, वहां पहाड़ी नाले के पानी में फेंके जाते सेब का ये वीडियो लगातार सबको चौंकाता है। ये सवाल पूछने के लिए मजबूर करता है, क्या किसान को उचित दाम सेब का नहीं मिल रहा या फिर कोई और वजह है? किसान को सेब फेंकने के लिए मजबूर करने का जिम्मेदार कौन है? इसीलिए aaj tak संवाददाता विकास शर्मा Shimla में सेब की मंडी से सच पता करते हैं, विपक्ष से बात करते हैं, सरकार से सवाल करते हैं। पूरी रिपोर्ट दिखाएं उससे पहले समझ लीजिए कि Himachal Pradesh के किसानों के लिए सेब क्यों लाल सोने की तरह है। पांच हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का सेब अकेले Himachal Pradesh के किसान उगाते हैं। राज्य में जितना फल होता है उसमें करीब पचासी फीसदी हिस्सा अकेले सेब का होता है। तो क्या सेब भारत को खिलाकर जो किसान अपना हिमाचल में पेट भरते हैं वो अब सेब फेंकने के लिए मजबूर हैं? क्यों? अब इसका जवाब पता करते हैं।
Himachal Pradesh में पिछले दिनों आई तेज बारिश के बाद कई जगहों पर सड़कें बहीं, रास्ते खत्म हुए। नतीजा किसान अपना सेब लेकर मंडी तक नहीं पहुंच पा रहे। दावा है कि इसीलिए अपना सेब बहाने के लिए किसान मजबूर हुए।
समय पर मंडियों पर पहुंचेंगे और उसके लिए सरकार दिन रात काम कर रही है।
लेकिन जब मुख्यमंत्री से सवाल पूछा गया तो वो पहले सेब फेंकने के वीडियो को बीजेपी की साजिश बताने लगे।
मैंने भी बीजेपी के सोशल मीडिया हैंडल से उसी में देखा कि वो कुछ क्रेट फेंक रहे हैं, लेकिन वहां की स्थिति ये नहीं है। स्थिति क्या है, हंड्रेड परसेंट सेब पहुंच रहा है और सोशल मीडिया के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी अभी भी राजनीति कर रही है और झूठ बोल रही है।
बारिश और बाढ़ के कारण सड़कों को बहुत क्षति पहुंची, बहुत नुकसान पहुंचा, इसमें तो दो राय नहीं है। लेकिन दूसरा पार्ट जो जो महत्वपूर्ण मुझे दिखता है वो ये है कि आ, उनके रेस्टोरेशन के लिए जो काम युद्ध स्तर पर होना चाहिए उसमें बहुत ढील है अब तक, बिल्कुल आ, वो बहुत डिसअपॉइंटिंग है।
इसके बाद हमने सेब के किसानों की समस्या के बारे में दोबारा मुख्यमंत्री और हिमाचल की बागवानी मंत्री से सवाल किया।
समस्या है कि कई जगह पूरा रोड ही बह गया है, तो साथ लगती जिसकी जगह है वो जगह देने में थोड़ी सी आनाकानी कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन उनको मना रहा है और जैसे ही साथ देने वाली जगह को वो मान जाएंगे उनका सेब निकालने की हमारी सरकार कोशिश करेगी, क्योंकि सड़क तो जमीन पर बननी है ना, तो जो सड़क ही पूरी बह गई है तो नई सड़क बनाने में तब सेब सीजन पूरा हो जाएगा। अभी हम लिंक रोड बनाकर उस सेब को निकालना चाहते हैं।
ये ठीक है कि सड़कें बंद अभी होते जा रहे हैं, खुल भी रहे हैं। तेरह सौ से ज़्यादा सड़कें बंद थी, आज की तारीख में चार सौ रह गया। ये चार सौ भी रोज़ जो है एक पॉइंट खुल जाता है, फिर दूसरा पॉइंट बंद हो रहा है। परंतु सड़क बंद होने के का कोई ऐसा नहीं है कि लगातार जो है किलोमीटर के हिसाब से सड़क बंद है, कहीं भी ऐसा नहीं है।